सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा, अगर गाइस आपके Baby parrot को भी Digestion की प्रॉब्लम आ रही है, आप उसको हैंड फीडिंग करवाते हो लेकिन वो हज़म नहीं कर पाता, बदहज़मी हो रही है, तो गाइस उसको कौन सा मेडिसिन देनी है और कौन के किस तरह से ट्रीट करना है और किस किस तरह से उसका solution निकालना है। गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। और गाइस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और गाइस चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। सो गाइस अगर आपके Baby parrot को भी बदहज़मी की प्रॉब्लम आ रही है, Digestion की प्रॉब्लम आ रही है, आप उसको फीड करवाते हो लेकिन वो हज़म नहीं कर पाता और जो उसका ये पोट होता है, पोटा होता है, वो गाइस काफ़ी मोटा हो जाता है, फूल जाता है। क्योंकि गाइस इसका रीज़न एक ही है, आप उसको ज़्यादा हैंड फीडिंग करवा देते हो, हद से ज़्यादा हैंड फीडिंग करवाते हो, तो इसलिए गाइस वो प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए गाइस आपको ज़्यादा हैंड फीडिंग नहीं करवानी, क्योंकि गाइस आपका कभी Baby parrot भूखे पेट में बीमार नहीं पड़ेगा। अगर आप ज़्यादा हैंड फीडिंग करवाओगे तभी वो उसको इस तरह की प्रॉब्लम आएगी Digestion की। और इसके solution क्या है गाइस, solution कुछ नहीं है, आपको ये एक मेडिसिन आती है, ये Neopeptine नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है, मेडिकल स्टोर पर नॉर्मली आसानी से मिल जाती है, आपको ख़रीद लेना है इस मेडिसिन को। और जो आपको जिस Baby parrot को आपको इस इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है वो आपको आपको दे देनी है। और गाइज़ इसको देने का तरीका क्या है, अगर गाइज़ आपके एक सिंगल Baby parrot को हो रहा है इस तरह की प्रॉब्लम, Digestion की प्रॉब्लम हो रही है कि वो हज़म नहीं कर कर पा रहा हैंड फीडिंग, आपको हैंड फीडिंग के अंदर तीन से चार ड्रॉप आपको डालकर दे देना है अपने Baby parrot को। अगर गाइज़ उससे भी नहीं हो रहा तो आपको अलग से तीन से चार ड्रॉप आपको दे देनी है। और ये गाइज़ तब तक करना है जब तक आपका Baby parrot ठीक नहीं हो जाता। कम से कम गाइज़ आपको दो दिन तक तो देनी है अपने Baby parrot को ये वाली मेडिसिन, मिनिमम दो दिन गाइज़ आपको देनी है। दो दिन में गाइज़ आपको रिजल्ट मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। और गाइज़ ये प्रॉब्लम इसलिए आती है कि जब गाइज़ आपको अपन आप अपने Baby parrot को ज़्यादा हैंड फीडिंग करवा देते हो, हद से ज़्यादा हैंड फीडिंग करवा देते हो, तो इसलिए गाइज़ ये प्रॉब्लम आती है। बाकी गाइज़ आप समझ चुके हैं कि आपको अगर आपके Baby parrot को इस तरह की प्रॉब्लम आती है, Digestion की, पाचन की कोई इस इस तरह की प्रॉब्लम आती है, तो आपको सिंपल ये वाली मेडिसिन यूज़ कर लेनी है। ये आपको अच्छा बेनिफिट है, एकदम अच्छा रिजल्ट देगी, ठीक है। और गाइज़ अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो मेरी कॉल मी फॉर ऐप की आईडी है, आप वहां से डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हो, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और गाइज़ अगर आपको कोई भी इन्फॉर कोई भी क्वेश्चन पूछना है आप comment में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर से मिलूंगा नई वीडियो के साथ, नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।